Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, जुड़ शीतल 2023 में कब है, जुड़ शीतल फेस्टिवल की शुरुआत कब हुई, जुड़ शीतल त्यौहार के दौरान ध्यान रखने वाली बातें, जुड़ शीतल तिथि। तो आइए शुरुआत करते हैं। बिहार में ऐसे कई स्थान हैं जहां पर परंपराओं का पूरा ध्यान रखते हुए पुरातन त्यौहार मनाए जाते हैं। ऐसे कई समुदाय हैं जो लोग अलग प्रकार से अपने त्यौहार मनाते हैं, जिससे ये संकेत मिलता है कि वे अपनी परंपरा से बहुत ही मन से जुड़े हुए हैं। इसी परंपरा का एक भाग है मिथिला का परंपरागत त्यौहार जुड़ शीतल, जो कि नए साल का आगमन होता है। जुड़ शीतल मैथिली समुदाय द्वारा मनाया जाता है। ये एक प्रकार से मैथिली नववर्ष होता है और इस वर्ष पर दोस्तों, रिश्तेदारों को शुभकामनाएं दी जाती है। बिहार के मिथिला में विशेष रूप से ये पर्व बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, क्योंकि यहाँ पर जुड़ शीतल का काफ़ी ज़्यादा महत्व होता है। पारंपरिक पंचांग के अनुसार ये पर्व नव वर्ष का पहला दिन माना जाता है, जिसके अनुसार भारत और नेपाल के मैथिली समुदाय नया वर्ष मनाते हैं। रबी की फसल की कटाई की खुशी में किसान वैशाखी का पर्व मनाते हैं। बिल्कुल इसी प्रकार से मिथिला में इस पर्व को मनाया जाता है और इस दिन गुड़ और सत्तू के साथ ऋतु फल और पानी से भरे हुए घरों का दान किया जाता है। लोग एक दूसरे को नए साल की बधाई देते हैं और खुशियां बांटते हैं। इस दिन घर के बड़े बुजुर्ग, माता-पिता अपने बच्चे के सिर पर जल का छींटा देते हैं और साथ ही पेड़ पौधे की सिंचाई भी की जाती है। घरों में स्वादिष्ट व्यंजन तैयार किए जाते हैं और सभी लोग मिलजुल कर इसका आनंद लेते हैं। जुड़ शीतल फेस्टिवल की शुरुआत। पहला, जुड़ शीतल फेस्टिवल की शुरुआत बड़े बुजुर्गों के द्वारा अपने परिजनों के सिर पर शीतल जल डालकर की जाती है। दूसरा, गर्मी बढ़ने के साथ ही अधिक से अधिक जल सेवन किया जाता है और ध्यान आकर्षित करने के लिए कादो माटी अर्थात कीचड़ मिट्टी का खेल खेला जाता है। इस त्यौहार के आरंभ से ही शादी विवाह जैसी मांगलिक कार्य भी आरंभ कर दिए जाते हैं। लोग एक दूसरे के शरीर पर मिट्टी और कीचड़ लगाते हैं। ग्रीष्म ऋतु में मिट्टी के लेपन से तीखी धूप के कारण बढ़ने वाले त्वचा रोग से बचाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
आयुर्वेदाचार्य के अनुसार भी तालाब नदी की तलहटी की मिट्टी का लेपन त्वचा पर लगाने से पुराने से पुराने त्वचा रोग से मुक्ति मिल जाती है। ये परंपरा से जलाशयों की संभाल का भी संदेश मिलता है। इस त्यौहार से एक दिन पहले रात के समय बर्तनों में पानी भर लिया जाता है ताकि गर्मी में पानी की किल्लत ना हो। फेस्टिवल के दिन धूल के गुब्बारे से बचने के लिए सड़कों पर पानी का छिड़काव किया जाता है, जिसका क्रम पूरे महीने तक लगातार चलता है। जुड़ शीतल में छोटे पौधे से लेकर बड़े वृक्षों तक से पानी डाला जाता है। तुलसी के पौधे पर तो विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है। इससे यही संदेश लोगों तक पहुंचा पहुंचता है कि पेड़ पौधे का ध्यान रखना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये पारंपरिक फेस्टिवल है जो कि पर्यावरण के लिए भी समर्पित है। जुड़ शीतल त्यौहार के दौरान ध्यान रखने वाली बातें मैथिली समुदाय द्वारा ये त्यौहार बड़े ही हर्षोल्लास से मनाया जाता है। इस त्यौहार को मनाने के दौरान कुछ बातों का ध्यान भी रखा जाता है। जुड़ शीतल के दौरान मिथिला में चूल्हा नहीं जलाया जाता है। त्यौहार के एक दिन पहले यानी सतवानी की रात को तैयारी आरंभ कर दी जाती है। सतवानी की रात को बड़ी भात का प्रसाद तैयार करते हैं और अपने इष्ट को भोग लगाकर ग्रहण करते हैं। इस बात का ध्यान रखा जाता है कि ये भोजन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बनाया जाए और अगले दिन भी इसी का इस्तेमाल किया जाए ताकि चूल्हा जलाने की ज़रूरत ही ना पड़े। इस परंपरा को लोग बसिया पबनी भी कहते हैं। यदि चूल्हे पर कुछ रखा भी है तो चूल्हे पर दही, बासी बड़ी एवं भात चढ़ाने की परंपरा है। इस त्यौहार की शुरुआत भयंकर गर्मी में होती है, इसीलिए इसके स्वागत के लिए बड़े बुजुर्ग सुबह सुबह छोटे के सिर पर बासी जल देकर शीतलता के साथ जीवन जीने का आशीर्वाद देते हैं, ताकि ये हर समय ठंडे स्वभाव ठंडे स्वभाव वाले बने रहें। ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ही सादगी से और संजीदगी से इस त्यौहार को मनाया जाता है और बासी खाना खाने के पीछे भी वैज्ञानिक तर्क ही बताया जाता है। वैज्ञानिक दृष्टि के अनुसार चंद्रमा और सूर्य की चाल इस त्यौहार के समय नक्षत्र और राशि में इस तरह से हो जाती है कि जो कीटाणु खाद्य पदार्थ को ख़राब करते हैं वे सक्रिय नहीं हो पाते हैं, जिससे खाद्य पदार्थ खराब होने की कोई संभावना नहीं होती है। इसी दिन से सौर वर्ष की भी शुरुआत हो जाती है, अर्थात बैसाख की शुरुआत हो जाती है। पर्यावरण को बचाने का संदेश भी इस त्यौहार से जुड़ा हुआ है। जुड़ शीतल के अवसर पर घरों एवं शिवालयों में गिल्टी का, जिसे कि बनीशाला कहा जाता है, की स्थापना की जाती है। ऐसी मान्यता है कि तुलसी के पौधे में सभी देवताओं का वास होता है, इसीलिए हर घर के आंगन में तुलसी का पौधा अवश्य लगाया जाता है। जुड़ शीतल पर बच्चों द्वारा होली की तरह ही त्यौहार मनाया जाता है, जिसे कि धुर खेल कहा जाता है। विशेष तौर पर लोगों द्वारा जल पात्रों, वस्त्रों की साफ सफाई की जाती है, क्योंकि इस त्यौहार पर जल देवता का भी आभार प्रकट किया जाता है। जुड़ शीतल तिथि 2023। जुड़ शीतल त्यौहार 15 अप्रैल 2023 को सैटरडे के दिन होगा, जो कि मिथिला में नए वर्ष की शुरुआत का प्रतीक है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये जुड़ शीतल वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.